दिमाग हराब हो गया अपका हम कुछ कहते ने इसका मतलब यह नहीं कि आप हर चीज अपनी मरजी की करें अब वो बच्चा लला का नहीं है यह पता चल चुका है ना फिर क्यों आप उसे घर ले कर आएं क्यों इतनी बड़ी जिम्मेदारी ले ली अरे अरे अमा आप बिना मतलब इमोशनल हो रहे हैं अरे हम बस नवीन को और साक्षी को यह समझाना चाहते हैं कि जिम्मेदारी और काम साथ में किया जा सकता है संबाला जा सकता है यह मानते हैं आप खुद भी हां तो पर आप क्यों ने ले कर रहा थी अपना खुद का छोट अरे हम देखें पुष्पा जी वह हमारा परस्टोल मैटर है वह हम क्या चाहते है वह हमारे ओपर डेपेंड करता है ठीक है यह केस है मिसको केस की तरह सॉल्व कर रहे हैं मतलब आप हमारी बात नहीं मानें अरे यह बहुत गलत किया अपने करिश्माजी, एसा नहीं करना चाहिए था, यह मम्ता का शहद है, बहुत गहरा होता है इसका स्वात, एक बार अगर मुह लग जाये ना, तो जल्दी नहीं छूटता, नहीं जी पाएगे आप उसके बिना, अब कैसे समझा हूँ मैं आपको, एक तार तार आ जे आओ, दूर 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 रहे, ठीक है? चलो सब काम करो क्या कर रहे हैं सब चलो चाय, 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 येली जड़ं, वत्तनाम इस्पसल चाय एको माड़ते रुखो अरे माड़, नहीं माड़, नहीं माड़, नहीं माड़ अभी सोजो, भाद थे रुखे, सोजो, सोजा, सोजो इता तो ट्राफिक लगा हुआ है माड़ में हाह, रोको हम गाते है लाओ बच्चे को दे दो ने ने देव नित देवादे चलो भाया, ट्राफिक वठाते जाके, हाह अधिम को बताते हैं सब कुछा के अधिम मा क्या एक सेगी एक सेगी क्या कर रहे आप लोग यहटाई अरे मदद कीजिए ने कोई इनका मदद कीजिए तुम क्या खड़े खड़े मूह देख रहे मदद करो हौन मार रहे बस मदद कोई नहीं करेगा उस तरफ जाई उस तरफ जाई उस तरफ खड़े एक सवाल अपड़े एक बच्चे की परवरिश भी कर रहे हैं कितना मुश्किल है यह आपके लिए और आपको नहीं लगता की इससे आपकी ड्यूटी की एफिसेंसी पर फरक पड़ेगा जी बिल्कुल नहीं, जब आप अपने काम से प्यार करते हैं, अपने काम का सम्मान करते हैं, तो कोई भी जम्मेदारी उसके आड़े नहीं हाती है, सब हो जाता है, सब निप जाता है, वाह, क्या बात है, चल टक चल लें, मैम फिर भी ड्योटी और एक बच्चे के परवरिश करना, इतना भी अछान नहीं होगा, रानी लक्षमी भाई ने युद कर लिया था पच्चे के सथ, तो क्या हम इतना भी नहीं कर सकते हैं, कहाँ, सब हो जाता है, यह इतना ao मा की जिम्मेदारी को मा कहते है और कहते हैं कि बच्चे को जनम देना वो दर्द मा के लिए सबसे बड़ा दर्द होता है पर हमें लगता है वो दर्द का रिष्टा तो जिंदी की भर के लिए जुड़ जाता है ना बच्चे से तभी तो कहते हैं कि बच्चे को छोट लगी त सबसे पहले माँ को दर्द होता है, उसकी सिसकारिया निकलती है तो कुछ ऐसा ही है और आप बस हमें इसकी माँ समझ लीजे या बात है अटेक सानली एक नुमबग ये है हमारी गुमिराली मैडम प्लीज मुझे माफ कर दीजिये मैं मा तो बन गई पर सही माइने में मा का मतलब आज समझी हूँ और वो मतलब आपने मुझे समझाया है येस में हमसे बहुत बड़ी भूल हुई है में हम खुद ही सेलफिश हो गएते और हम भूल गएते कि ये हमारी जिम्मेदारी है और इसे निवाना हमारा फर्ज है मैं प्रॉमिस करता हूँ हम आज ही शादी करेंगे और हम दोनों मिलकर ये जिम्मेदारी उठाएंगे तो मारा चल तो नहीं है तो ऐसे तो नहीं है तुम दुबारा इस बच्ची को किसी की घर के बार छोड़ दोगी बस मैडम और शर्मिंदा मत कीजिए हमें ये कोई नाटक नहीं है हमें सच में अपनी गल्ती का हैसास है और वो एहसास आपने हमें दिलाया है मैडम आप सच में हम पर भरोसा कर सकती है हम बच्चे को पालेंगे उसका खयाल रखेंगे प्लीज मैडम हम पर यकीन कीजिए बाबाजी कर आज है जब मन किया छोड़ दिया जब मन किया ले लिया अमा आप इतना काई तिल मिला रही है आपका पोता थोड़ी मांगा है चल लए चीते खोलो इनको हाँ ठीक थांक यू मैडम हमें माफ करने के लिए नहीं आपका पाराइए चीते खोलो नहीं नहीं श्ष्ट बढ़ना कंटाप लगाएंगे मारे मूँ से ना फिर कोई बात लिख लेगी दरोगा जी तेखी तो बात मगर तुमसा न देखा चुपो जो चुप जा वाक लूक थांक यू मैडम अक्ष्ट क्ष्ट लुट युट युट जाव मुट अपक्ष्ट में कुछी आम खुशी के आसु है हम सोच रहे कि वो तंटा काता मुहा गया वो कितना उसने में पता है तंग करके रख दिया था हम बोरा आ गए ते उसका सूसू पाटी साफ करते करते हम एकदम चैन की नीन सोएंगे एकदम चादर तांगे कोई टेंशन नहीं है अब वो गया जूट बोलना आता नहीं तो काई के लिए बोलती है रहे मेरे कमालों मैं तुन्हें सब जानबूचकर किया जानबूचकर खुद को उस बच्चे से जोड़ा उससे इतना प्यार किया ताकि उसके माबाप के अंदर का प्यार जगा सके कमाल किया रहे तू चटक जानबूचकर किसी और की अंदर दर्द का अहसास जगाने के लिए खुद को ही जखमी कर दिया तो जितनी सक्त दिखती है न उतनी सक्त है नहीं महरे यह मोट सक्त है मोट सक्त है है पर इसी सक्त कडक पुलीस वाली के लिए मुझ जैसी नकली पुलीस वाली की तरफ से यह तो बनता है और सिर्फ मैं नहीं अन अ nut again कि है कर दो क् कडलर लगांगे जरूर लगांगे कलर भी हमारा होगा जगा हमारे हूण और थोबडा भी हमारे होगा अब पुलिस थाने के से हमें ये शोर-शराव। चारण रहे उन वह का कुछ तो लिहाथ करो थाने का बहुत बढ़िया किया आपने मैडम सर बना यह ऐसे नहीं चाहते यहां से है ना है ना है ना मा पे हमना मा पे हमना है मिलम पे हमना हुँआ कश बेंदार श्यक्षट बगला कई हो हुआ होली है कि होली है ने-ने अरे हम पुलिस है अंदर कर देंगे तुमको नहीं कहलेगी आजा इधर आजा पक्का हां पक्का देखो है हुआ हाली केलेंगे अरे तुम असली पुलिस्वाली नहीं, मैं थोडी है, मैं तो नॉर्मल सब्हाइये, मैं तो केलेगी रुख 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 जा नहीं तो नहीं तो क्या रे मातरी? आइटम? sound नहीं, फिर भी हम कंप्लेाइन करेंगे तुम्हारी कर दे, तेरा मुल्कों की पूलिस मेरे को डूणरी है, तू डूणे की कोई भरक नहीं पड़ता, तेरे को भी लगाएगी, तेरे को भी लगाएगी, तिरी बहुको भी लगाएगी. अरे, हमारी अमा, उनके तु पास भी मच जाना तुम. कई के लिए? उनका मूड बहुत खराब है, देखो, चेता रहे है तुमको, अगर तुम गई और कुछ बवाल हो गया है तो फिर देखना अरे बवाल कही तो सवाल है डार्लिंग, अभी देख उसका मूड कही से ठीक करती है मैं अरे मर्चा, मर्चा, मर्चा तुम अरे, इधर फोपके बैठी है तो, किदर किदर नहीं ए यह तो वो हजीन दिल्रुबो का लॉकट है ना, ऐसा क्या छोपाती है मरे से, किदर ती तटक तनी, किदर किदर मेरे को का करना है, का दिक्कत है तुम्हारा मेरे को एक बात बता, जब तु पाइदा हुए थी, तो, हंटर लेके पाइदा हुए थी या AK47 जब यह को ता-दा-दा-दा-दा-दा-दा-दा-दा-दा माणने को ता गयार पर वाईसे भी, ऐसा क्या छुपाती है रहे, एक बार ढापाता ना मैंने वो पेंड़ रहे, पर फिर इसा डाप सकती है अच्छा, ढाप के तो दिखाओ, तो वारा हात ना उखाड देंगे ठीक है, उखाड देना, पर उसके पहले हैपी हुली एक मिन, एक मिन, हम वर्दी पे हैं, अभी रंग नहीं लगा सकते हैं, बुली-बुली सा बाद भी अच्छ तो बस तूसा शागून का तुमको समझ में नहीं आता है, क्या तुमको बोला ना भी हम वर्दी में हम रंग नहीं लगा सकते हैं Karishma Singh, शगुन का रंग आपको लगाना होगा, और अच्छ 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 तुम अपने अपको मैडम सर बनने को बोला तो मैडम सर समझने लगी हो खुद को तुम निकलो यांसे, चलो तुम चलो पम्मी, मम्मी, तुखर, तुखर, तुखर कटो यांसे, निकलो तुमारा काम भतम हो और दफा हो यांसे, शकल मत दिखाना अपनी हमें अरे, क्या, कहा दा ना, कहा दा ना आमने उन्हें रंग मत लगाओ, छेडों मत, मुड़ खराब हैं उनका कभी तु किसी की बात सुना करो तुरे को लगाओ मतरी, बात, चुख और आप, आप क्यों इतना नाराज हो रही है, रंगी तु लगाने की कोशिश कर रही थी बेचारी देखे पुषपा जी, बात रंग का नहीं है, बात बात का है इसको हम यहां लाए थे मैडम सर बना के, ताकि हम मैडम सर के कातिलों तक पहुँच सके लेकिन पहुचे अभी तक नहीं तो फिर इसका कोई काम ही नहीं है ना? अब इसका काम खतम हो चुका है समझे हमारी बात को, और सब की सीमा पार हो चुकी है अब नहीं थिये जाते है जो दोहजार उपे तुम सबसे बहुत नहीं डबको, ये तुम पकड़ो नहीं नहीं मेरको मैं मुफ्द मेरे लेगी इतर नहीं थे तुम यहाँ से, तुम्हारा चैरा हम देखना नहीं तो हमें फə्सेर क हीआत आती है जा तुम यहांसे देखे आप आप शान्त हो जाई शान्त हो जाई शान्त हो कि आराम से बाग कीजिए नहीं पुषपाजी आपको अंदाजा भी नहीं है कि दुनिया की इस धका पेल में काम की जिम्मेदारियों में आपको एसा खपाके रखाता जान मुझके कि हमें बस मैडम सर का याद ना है उनका वो चेहरा ना दिखे जो जो ऐसे जाते होई हमें दिखाता हूँ और हम कुछ नहीं कर पायते हूं उनको बचान नहीं पायते हम लेकिन ऐसा कोई एक पल एक शन एक दिन नहीं गया कि जब हमें उनका याद ना आया हूँ हर वक्त हमें उनका चेहरा याद आता है और हर वक्त उनके चेहरे के साथ हमें यह याद आता है कि हम अभी तक मैडम सर के कातिलाग तक पहुंच नहीं पाये अभी तक कुछ उखाड नहीं पाए है जब भी आईने में खुद को देखते हैं तो एक ना काम्याब करिश्मा सिंग नजर आती है जो कुछ नहीं कर पाई अभी तक ना जीते जी उनको बचा पाई और ना उनके मठने के वाद उनके कातिलों तक पहुच पाई क्या कर रहे हैं हम क्यों जिंदा है हम मर जाना तो हमको चाहिए और जब ये ये जब हमारे सामने आती है ना तो हमारी हार का बोच वह बढ़ जाता है इसको बोलिए ये यहां से चली जाए बस बहुत हो गया करिश्मा सिंग अब हम आपको इस तरह टॉर्चर होता हुआ नहीं देख सकते अब हम अनुभव का इंतिजार नहीं करेंगे आपको अभी इस वक्त सब कुछ सच सच बता देंगे करिश्मा सिंग हम आपसे कुछ बात करना चाहते है एक मिनिट जहन भाईया जहन भाईया जहन भाईया हम आपको यह बताना चाहते हैं कि हम वापस आ गये हैं और आपसे मिलकर वो पेंड्राइव लेना चाहते हैं क्या बात करें भाईया आप वापस आ गया है यह तो बहुत अच्छा बात है और वो पेंड्राइव हम खुद आपको देना चाहते हैं अब एक सिरफ आप ही है जो हमें मैटम सर के हत्यारों तक पहुचा सकते हैं अवश्य आपकी यह इच्छा जरूर पूरी होगी हम भी जल से जल्द हसीना जी के हत्यारों तक पहुंचना चाहते हैं इसलिए आप से मिलकर उस पेंड्राइव के जरीए उन हत्यारों को पगरना चाहते हैं जी भाया कली आपको वो पेंड्राइव दे रहे थे ठीक है कल कल नहीं बेना आज आज अभी अभी हम आपके पास आ रहे हैं अच्छा तो उत्योहार का समय ना थोड़ा काम का लोट जाद है हम एक ग्राउन मार कर आते हैं दो घंटा में वापिस आके आपको थाने में ही मिलते हैं ठीक है भाया जहन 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 आज वो pen drive मेरे हात में होगी और तुम्हारे हात में होगी Hasina Malik की लाश लगन इस बार अदमरी Hasina Malik नहीं पूरी तरह मर्चुकी Hasina Malik हाँ तुम क्या गह हाँ तुम क्या हा रही थी तुम अब नहीं, कुछ नहीं आप राउंड मार के आये बाद मी बात करेंगे. सॉर्य. ठीक है. और तुम? नहीं, तुम हमें रंग मत लगाना, हमें. लला के पपा की याद आती है, बहुत. नहीं, आप नहीं लगाना बिलकुल भी. चलो अच्छा हुआ अनुभव वापस आगे अब पेंडराइफ बक्षी सर के पास पहुँच जाने के बाद ही हम करिश्म सिंग को अपनी सच्चाई बताएंगे आखिर वो दिन आही गया जिसका आपका और हमें बेसबरी से इंतिसार था आपको आपकी पेंडराइफ मिल जाएगी और हमें हमारे पैसे उस पेंडराइफ में जिन पांच अड़कव एजिंट्स के नाम और डीटेल्स हैं उन्हें मार कर आप हमेशा अपने सर पर मनरते खत्रे को खत्म करेंगे और हम पांसो करोड रुपिया लेकर ये मुल्क छोड़कर कहीं दूर जाकर आपकी जिन्दगी जियेंगे ऐसे ताया रखना हम जल्दी मिलेंगे सप्राइज सिना जी आप यहाँ आप वापस आगए हैं ये बतानी की जहमत आपने तो उठाई नहीं तो हम ने सोचा क्यों ना हम ही आकर आपको सप्राइज दे दे दरसल हम खुद आपके सामने आकर सप्राइज देना चाहते थे लेकिन आपके सप्राइज ने तो हमारे सप्राइज की हवान करें निकल दी है सच बात तो ही है अनुभव कि हम आपसे कुछ बात भी करना चाहते हैं आप प्लीज ये ड्रामा खतम करते हैं हम पूरी दुनिया को बताना चाहते हैं कि हम हसीना मलिक हैं पता नहीं आप समझ पा रहे हैं या नहीं लेकिन हमाली बहुत मुश्किल होता जा रहा है अपनों से हमेशा जूट बोलना ये उर्मिला के भेस में खुद को बनाए रखना अब अब हमसे और नहीं होता हमें घुटन होने लगी अब हसीना जी आप यकिन नहीं मानेंगी हम भी बिल्कुल यही चाहते है गुड हमें खुशी है इस बात की और खुशी इस बात की भी है कि अब फाइनली हमें मौका मिल रहा है अपने इस रिष्टे को दुबारा शुरू करने का शायद वो प्यार जो शायद हम दुनों के बीच खोग चुका है उसे रिवाइव करने का अब हम आपसे बिल्कुल दूर नहीं जाना चाहते क्या हो आप ठीक है अहां अहां सिना जी हम ठीक है अनुभव अब हम आपको छोड़कर कभी कहीं नहीं जाएंगे हम भी आपको कहां छोड़ने वाले हैं असिना जी आप नहीं जानती है कि इस पल का इंतजार हम कब से कर रहे हैं नहीं छोड़ेंगे हम आपको अब सब कुछ ठीक हो जाएगा बस वो पेंडराइफ हम बक्षी सर को सौम देंगे और उनसे कहेंगे कि सर अब बहुत हुआ हमें अब शादी करनी है वरीवार बसाना है और किये वादे पूरे करने है वो किड्ने पर जिसने मुझे उठाया था मुझे लगते वो डियेस पे अनुभव था साजन का शक कहीं सही तो नहीं था अनुभव ही तो नहीं सब के पीछे क्या हुआ हसीना जी का अंख हो गई आप आपके चहरे का रंग की उड़ गया साच हमारी आखों के सामने था और हम देख नहीं पाए मतलब मतलब आप हमे आप हमें सगाई से छोड़ कर क्या चले गए हमने पता नहीं क्या-क्या सोच ले आपके बारे में लेकिन अब हमें आपका प्यार दिखाई दे रहा है और अब सारी सच्चाई हमारी आखों के सामने है बस डर इस बात का है कि अब कोई नया तुफान ना आजाए नहीं आएगा असीना जी कोई तुफान नहीं आएगा और अगर आएगा भी तो हम दोनों मिलकर उसका सामना करेंगे बस एक बार वो पेंडराइफ अपनी सही जगा पहुंचाए तो हमारी एक कहानी भी अपने सही अंजाम तक पहुंची जाएगी बिल्कुल हम चले सी उसूर कुछ तो गड़बड है हमें अनुबव पर नजर रखनी होगी पर अप्डेट्स सब्सक्राइब तो आर चैनल क्लिक देशो लिंक्स और एंजोई वाचिंग देविडियोस क्लिक देशो आर चैनल